डियर स्टूडेंट, मैं श्रद्धा इंटर कॉलेज से इस्लाम सर आज आप लोगों को प्रकाश में प्रकाश, प्रकाश के परावर्तन तथा प्रकाश के अपवर्तन के बारे में बताऊंगा। तो देखते हैं सबसे पहले प्रकाश क्या होता है। तो देखिए, प्रकाश जो होती है वह एक प्रकार की ऊर्जा होती है। प्रकाश क्या होती है? एक प्रकार की ऊर्जा होती है। और यह जो प्रकाश होता है वह अदृश्य होता है। अदृश्य का मतलब जो दिखाई नहीं देता है, परंतु इस प्रकाश की सहायता से हम वस्तुओं को देखते हैं। तो लिखेंगे प्रकाश की परिभाषा कैसे लिखेंगे? देखिए कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा होती है जो स्वयं तो अदृश्य होती है, परंतु वस्तुओं को देखने में सहायता प्रदान करती है। ठीक, तो प्रकाश की परिभाषा होगी कि प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा होती है जो स्वयं तो अदृश्य होती है, परंतु वस्तुओं को देखने में सहायता प्रदान करती है। अब हम पढ़ेंगे प्रकाश के कुछ गुणधर्म या विशेषताएं। तो देखिए, प्रकाश के गुणधर्म निम्नलिखित है, जिसमें से पहला क्या है कि प्रकाश जो है वह सदैव सीधी रेखा में गति करती है। प्रकाश जो है वह सदैव सीधी रेखा में गति करती है। ठीक, और निर्वात में प्रकाश की जो चाल होती है वह तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड होती है। निर्वात प्रकाश की चाल कितनी? तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकेंड होती है। और दृश्य प्रकाश का तरंग दैर्ध्य उनतालीस सौ एंगस्ट्रांग से अठहत्तर सौ एंगस्ट्रांग तक होता है। मतलब यदि किसी प्रकाश का तरंग तरंग दैर्ध्य उनतालीस सौ से कम या अठहत्तर सौ से अधिक होगा तो उसे हम स्पष्ट रूप से पता नहीं कर पाएंगे कि वह प्रकाश किस रंग की है। ठीक, और जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो उस प्रकाश किरण की आवृत्ति नहीं बदलती है। ठीक, और यहाँ पर देखिए अगला क्या है कि जब कोई प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करती है तो उस प्रकाश किरण का तरंग दैर्ध्य बदल जाता है और तरंग दैर्ध्य बदल जाता है, जिससे प्रकाश की चाल भी क्या हो जाती है, बदल जाती है। ठीक, प्रकाश का तरंग दैर्ध्य बदल जाता है और जिसके कारण उस प्रकाश की चाल भी क्या होती है, बदल जाती है। अब हम बात करेंगे अगला पॉइंट कि प्रकाश में परावर्तन, अपवर्तन, वर्ण विक्षेपण, वर्ण विक्षेपण का दूसरा नाम क्या है, परिक्षेपण, प्रकीर्णन का भी गुण पाया जाता है। तो हम बारी बारी से इन सभी के बारे में अध्ययन करेंगे। तो पहले देख लेते हैं एक बार कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। तो परावर्तन के लिए क्या होता है कि इसमें एक चिकना तल होता है, जिसके दूसरे भाग पर पारे का लेप लगा देते हैं और जब इस चिकने तल पर कोई प्रकाश किरण आती है तो जिस जिस माध्यम से आती है उसी माध्यम में वापस लौट जाती है और यह घटना प्रकाश का क्या कहलाता है? परावर्तन कहलाता है। अब प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है? तो जब प्रकाश किसी पारदर्शी प्लेट पर आपतित होती है तो अपवर्तन के पश्चात वह अपने मार्ग से विचलित हो जाती है या निर्गत प्रकाश किरण अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। विचलित होना मतलब टेढ़ा हो जाना, और यह घटना प्रकाश का क्या कहलाता है? अपवर्तन कहलाता है। वर्ण विक्षेपण किसे कहते हैं? यह मान लेते हैं कोई प्रिज्म है और जब किसी प्रिज्म से सूर्य का श्वेत प्रकाश किरण गुजरता है तो सात रंग की कुछ रंगीन पट्टियाँ दिखाई देती हैं। इन पट्टियों को हम स्पेक्ट्रम के नाम से जानते हैं और यह घटना जो होता है वर्ण विक्षेपण कहलाता है। फिर से जब किसी प्रिज्म से यह सनलाइट है जिसको हम कह सकते हैं सूर्य का प्रकाश, तो जब किसी प्रिज्म से सूर्य का प्रकाश गुजरता है तो जो निर्गत प्रकाश किरण होती है वह सात अलग अलग रंगों में बढ़ जाती है और यह घटना प्रकाश का क्या कहलाता है? वर्ण विक्षेपण। और इन पट्टियों को हम स्पेक्ट्रम कहते हैं। ठीक, जैसे इंद्रधनुष का बनना वर्ण विक्षेपण के कारण होता है। ठीक, तो देख लेते हैं हम प्रकाश का परावर्तन क्या होता है। तो प्रकाश के परावर्तन के लिए हम सबसे पहले देखते हैं कि प्रकाश के परावर्तन की परिभाषा। तो यहाँ पर बताया गया था ना कि जब प्रकाश किरण किसी चिकने तल पर आपतित होती है और टकराने के बाद पुनः उसी माध्यम में वापस लौट जाती है, यह घटना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। देखिए क्या लिखा गया है कि जब प्रकाश किरण किसी चिकने तल से टकराती है और टकराने के बाद पुनः अपनी उसी माध्यम में वापस चली जाती है तो यह घटना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। अब प्रकाश के परावर्तन संबंधी कुछ परिभाषा है। तो यहाँ पर देखिए प्रकाश के परावर्तन का चित्र बनाया गया है। तो इसमें यह जो तल है इस तल को परावर्तक तल कहते हैं। तो परावर्तक तल की परिभाषा क्या लिखेंगे कि जिस तल से परावर्तन की प्रक्रिया होती है उस तल को परावर्तक तल कहते हैं। और जो प्रकाश किरण इस परावर्तक तल के समीप आती है उस किरण को आपतित किरण कहते हैं। जो प्रकाश किरण परावर्तक तल से दूर जाती है उसे परावर्तित किरण कहते हैं। और आपतित किरण तथा परावर्तित किरण जिस बिंदु पर मिलती है उस बिंदु को आपतन बिंदु कहते हैं। आपतन बिंदु पर खींची गई एक सीधी रेखा को क्या कहते हैं? अभिलंब कहते हैं। यह क्या है? यह है आपतित किरण और यह क्या है? यह है अभिलंब। तो आपतित किरण तथा अभिलंब के साथ बना कोण आपतन कोण और आपतन कोण को किससे? आई से। और परावर्तित किरण और अभिलंब के साथ बना कोण परावर्तन कोण आर, परावर्तन कोण जिसको हम आर से प्रदर्शित करते हैं। तो देखिए क्या लिखे यहाँ पर, यहाँ पर परिभाषा में लिखा गया है कि जो प्रकाश किरण परावर्तक तल के समीप आती है उसे आपतित किरण कहते हैं। तो यह प्रकाश किरण है, यह प्रकाश किरण देखिए परावर्तक तल के समीप आ रही है, इसलिए इसको हम क्या कहेंगे? आपतित किरण। जो प्रकाश किरण परावर्तक तल से दूर जाती है उसे परावर्तित किरण कहते हैं। तो देखिए यह प्रकाश किरण जो है वह टकराने के बाद परावर्तक तल से दूर जा रही है, इसलिए इसे परावर्तित किरण कहेंगे। और तथा जिस तल से परावर्तन की क्रिया होती है उस तल को परावर्तक तल कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक तल है ना, और इसी तल से परावर्तन की क्रिया होती है, इस तल को हम क्या कहते हैं? परावर्तक तल कहते हैं। ठीक, अब बात करेंगे कि आपतित किरण तथा परावर्तित किरण परावर्तक तल के जिस बिंदु पर मिलती हैं उसे आपतन बिंदु कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए यह हो गया आपतित किरण, यह हो गया परावर्तित किरण। तो आपतित किरण तथा परावर्तित किरण परावर्तक तल के इस बिंदु पर मिली तो इस बिंदु को हम कौन सा बिंदु कहेंगे? आपतन बिंदु। और आपतन बिंदु पर खींची गई सीधी रेखा को हम क्या कहेंगे? अभिलंब कहेंगे। यह अभिलंब हो गया और इसी अभिलंब के साथ आपतन कोण तथा परावर्तन कोण बनता है। आपतन कोण के लिए आपतित किरण और परावर्तन कोण के लिए परावर्तित किरण लेंगे। यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि आपतित किरण तथा अभिलंब के साथ बना कोण आपतन कोण आई और परावर्तित किरण तथा अभिलंब के साथ बना कोण परावर्तन कोण आर कहलाता है। ठीक, तो यह देखिए आपतित किरण है तो आपतित किरण और अभिलंब है, इनके साथ बना कोण आपतन कोण जिसको किससे? आई से, और परावर्तित किरण और यह अभिलंब है, इसके साथ बना कोण परावर्तन कोण जिसको किससे? आर से। एक बार चित्र देखिए ध्यान से, देखिए फिर से कि जो प्रकाश किरण तल के समीप आती है, परावर्तक तल के समीप आती है, उसे आपतित किरण कहते हैं। जो प्रकाश किरण परावर्तक तल से दूर जाती है उसे परावर्तित किरण कहते हैं। और जिस तल से परावर्तन की क्रिया होती है उस तल को परावर्तक तल कहते हैं। आपतित किरण परावर्तित किरण आपतन बिंदु के जिस बिंदु पर मिलती है या काटती है उसे हम आपतन बिंदु कहते हैं। ठीक ना। आपतन बिंदु पर एक सीधी रेखा खींची जाती है उसे अभिलंब कहते हैं। और आपतित किरण और अभिलंब के साथ बना कोण आपतन कोण जिसको आई से, और परावर्तित किरण और अभिलंब के साथ बना कोण परावर्तन कोण जिसको किससे? आर से प्रदर्शित करते हैं। अब हम पढ़ेंगे प्रकाश के परावर्तन के नियम के बारे में। तो देखिए यह प्रकाश के परावर्तन के नियम का चित्र है। तो इसमें देखिए प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं।
तो यहाँ पर हम मान लेते हैं यह परावर्तक तल है, यह आपतित किरण है, यह परावर्तित किरण है और यह आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब है। तो देखिए आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब तीनों एक ही तल में है। तो पहला नियम हो गया। तो लिखेंगे क्या कि प्रकाश के परावर्तन के निम्नलिखित दो नियम होते हैं। पहला नियम क्या है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। एक ही तल मतलब देखिए यह ऊपर वाले ही तल में है ना, तो या तो बस ऊपर तल में रहेंगे या तो नीचे तल में रहेंगे। तो पहला नियम है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। और दूसरा क्या है कि आपतन कोण का मान सदैव परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है, अर्थात आपतन कोण कोण आई बराबर परावर्तन कोण कोण आर. ठीक, तो अगली वीडियो में हम इसके बाद देखेंगे।